बोर्ड एक्जाम देखो नॉर्मल एक्जाम जो स्कूल में होता है उन में कोई टेंचन नहीं होती जर्नली उन स्कूल के एक्जाम में ज्यादा टेंचन नहीं होती बोर्ड का एक्जाम जब देने बाद जाते हैं आपको बताओ मैं एट्थ क्लास में बोर्ड का एक्जाम दे नहीं मेरा एक्जाम कैसे होगा तो कि कोपियां अगर खुद के टीचर चेक करते तो बात अलग थी यह कोपियां चेक होने के लिए कहीं ओर जाती पता नहीं अगले का मूर कैसा है कल को शादी शुदा होगा और पत्नी से लड़ाई करके बैठा होगा तो नंबर काट लेगा स सच में बता रहा हूं कि जिंदिगी में इससे भी बड़ी बड़ी चीजें आपको जिलनी है और ये कुछ भी नहीं है आपका बोर्ड एक्जाम कुछ भी नहीं है और इसलिए ना अब अपने आपको परिपक्वा बनाओ चोटी-चोटी चीजों में घवराने की जरूर नह लगी थी तो चोट लगने से क्या मैं उसपे चब भी पानी गिरते तो बड़ा दर्द होता था तो पर मज़े की बात क्या होई कि उसी दिन मेरे अकल दाड़ा गई तो दात में दर्द हो रहा था और एक्चली मेरे को नहां के फिर डॉक्टर के दिखाने जाना था तो आप को पता है ना तो मेरे दाध का दर्द इतना सीवियर था कि अखल दाड आती तो बहुत दर्द होता तो मुझे यहां पर पानी पढ़ रहा था तो महसूस ही नहीं हो रहा था आपको पता है कि एक दर्द को भुलाना है उससे बड़ा दर्द मिल जाए तो छोटा दर्द अप आपना करियर है आपको अपने करियर पर भी तो फोकस करना है जो की सबसे बड़ा सवाल है इसके लावा जिन्दगी में ना जाने कितनी चीजें होंगी तो कब तक हम लोगे छोटे-छोटे बोड एक्जाम को लेके टेंशन में रहेंगे और चोटे-छोटे बोड एक्जाम को लेके टेंशन कर कर के अपने आपको खतम करते रहेंगे है ना खाव पियो एस करो अपना 200 पर सेन्ट लो पढ़ाई करो ठीक है ब्ड टेंशन ना लो